हाई गाईज आई आई नीतु नीगम और वेल्कम पो माई चानल माई पार्सालावाई नीतु नीगम आज मैं आपके लिए S.O.R.F. International Olympiad के सोशल साइंस और EBS से Olympiad exam के बारे में questions, papers, labels, exam date, उसकी registration date क्या है आप form कैसे भर सकते हैं, exam किस mode में होगी, offline या online इन सब भी details के बारे में हम जानेंगे इस exam को देने की examination freeze क्या है, तो चलिए start करते हैं सबसे पहले S.O.F. organization के द्वारा ये exam ली जाती है eligibility के अंतरगर class 3rd से 3 तक के बच्चे इस exam को दे सकते हैं class 3rd में social science या EBS, कुछ school में social science के नाम से या कुछ school में EBS के नाम से ये paper पर है जाते हैं जिसके exam class 3rd से यहां पर लिये जाते हैं exam level metric रहेगा, application process जो है school authorization रहेगा अर्थात आप school के माध्रम से ही इस exam को दे सकते हैं direct individual student इस exam को नहीं दे सकते हैं अर्थात आप online या direct individual इसका form नहीं भर सकते हैं school के माध्रम से ही आप इसका form भरके इसके exam को दे सकते हैं exam date में 2 level, level 1 के exam में date हैं हमारा 10 December और दूसरी date है 23 January 2005 exam mode offline रहेगी जो कि school में होगी and frequency of conduct साल में एक वर कराई जाती है objectives इसका यह है to identify and foster passion for social studies language English medium में इसकी exam रहेगी और duration वन आर्स कम एक घंटे का exam रहेगा exam date जैसा कि अभी हमने आपको बताया दो date रहें गी 10 December 2024 और 23 जनवरी 2 बज़ा 25 इसकूल अपने हिसाब से कोई भी एक डेट जो है यहाँ पर चूज करके उस डेट पर बच्चों को इसकूल में exam करवाएंगे तो हर इसकूल को दो डेट दिए जाते हैं जिसमें से इसकूल जो है कोई भी एक डेट को सेलेक्ट करके इस exam को करवा सकते हैं date of exam is change depending on impact of corona on the function of school exam की date जो है एक वार दिशाइड हो जाने के बाद बच्चे दूसरी वार exam का date चेंज नहीं कर सकते हैं और इसकूल अपने हिसाब से कोई भी एक डेट ले सकती है अब इसके हम श्लेवस एंग कोस्चन वेपर देखें ने 2024-25 के लिए श्लेवस क्या है